बता दें, इजराइल ने ऐसा क्या कर दिया है कि पाकिस्तान के अंदर हलचल मचा दी है। और जहां एक तरफ इजराइल ने ये सब कुछ कर दिया है तो वहीं दूसरी तरफ भारत canada मामले में canada के पीएम जस्टिन ट्रूडो का एक पाँच साल पुराना वीडियो निकल कर आया है, जो बताता है कि उनके मन में पहले से ही इसी तरीके की भावना पल रही थी। और जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो आखिरी बाजी मार कर ले गया है अमेरिका। canada पूरी तरीके से हारा और इसमें फायदा हो गया है अमेरिका का। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। अभी ताज़ा क्या चल रहा है तो आपको बता दूं, ताज़ा canada दो चीज़ें कर रहे हैं। ताज़ा रूप से canada दो चीज़ें कर रहा है। एक तो canada के पीएम ये कह रहे हैं कि देखो नाजी का सम्मान किया और इसके लिए जो अंतर्राष्ट्रीय तौर पर बार-बार कहा जा रहा है, हमें दोषी सिद्ध किया जा रहा है, हमें माफ़ी मांगने को कहा जा रहा है, ये सब कुछ रूसी प्रोपेगेंडा है और हमें रूसी प्रोपेगेंडा को धकेलना चाहिए पीछे। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं आर्टिकल, यानी स्पीकर ने अपनी गलती मान ली कि हाँ भैया हमने नाजी के एक नाजी सैनिक के सम्मान में तालियां बजवा दी, लेकिन ट्रूडो इस बात को मानने को तैयार नहीं है। खैर, ऐसा लगता है जैसे इनके दिन जो है ना बहुत ज़्यादा खराब चल रहे हैं। इसके बाद इन्होंने क्या किया है, इन्होंने फिर से ट्रेवल एडवाइजरी को, यानी भारत में यात्रा करने के लिए जो सलाह है उस सलाह को एक बार फिर से अपडेट किया है। और अपडेट करके इन्होंने कहा है कि देखो वहाँ जा रहे हो तो सतर्क रहना, सावधान रहना। अब कहा जा रहा है कि ये नई एडवाइजरी इसलिए जारी की गई है क्योंकि भारत ने हाल ही में एक एडवाइजरी जारी की थी और जिसमें ये कहा था कि canada में रहने वाले भारतीय नागरिक और छात्र थोड़ा सावधानी बरतें, सतर्कता बरतें, ऐसी जगहों पर न जाएं जहां इस तरीके के हिंसा वाले कार्यक्रम हो रहे हों। और आपको बता दें, इस वक्त ये खबर आ रही है कि कई सारे खालिस्तानी प्रदर्शनकारी लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं, भारतीय एम्बेसी के सामने भी प्रदर्शन कर रहे हैं canada के अंदर। खैर, स्क्रीन पर आपको एक छोटा सा वीडियो दिख रहा है। इस छोटे से वीडियो में आपको कुछ बातें सुनने को मिलेंगी। मैं चाहती हूँ कि आप ये वीडियो सुने। इस वीडियो में सबसे पहले मैं बता दूं, ये वीडियो पाँच साल पुराना है और इस वीडियो में उस समय विपक्षी नेता एंड्रयू सीर, इन्होंने कहा था कि प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र भारत के साथ canada के संबंधों को गंभीर तौर पर नुकसान पहुंचा दिया है। विपक्षी नेता एंड्रयू सीर ने प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो से ऐसे विचित्र दावे करने से पहले ठोस सबूत प्रदान करने को कहा था। आपको बता दें, पहले भी इसी तरीके के आरोप लगाते रहे हैं canada के पीएम ट्रूडो, जिसकी वजह से ये देखा जा रहा है कि भारत और canada के बीच रिश्ते खराब हो रहे हैं। इस समय भी विपक्षी नेता ने संसद में कहा था कि आपने दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र और एशिया में उभरती शक्ति के साथ canada के संबंधों को गंभीर रूप से नुकसान पहुंचाया है। क्या आप सही काम करेंगे और जो आपने साजिश के सिद्धांत को पेश किया है उसके लिए सबूत पेश करेंगे? ये चीज़ें बताती है कि काफ़ी लंबे समय से canada के पीएम भारत के खिलाफ ऐसे ही काम करते रहे हैं, पर आखिरकार फ़ायदा किसे हुआ है इसे जानेंगे ना तो आपको आपके पैरों तले ज़मीन खिसक जाएगा और लगेगा कि देखो अमेरिका कितना बड़ा बनिया है। कहा तो ये जाता है कि canada और भारत के बीच में आग में घी डालने का काम अमेरिका ने किया। अब अमेरिका ने किया या नहीं किया ये बात तो वही जाने, पर फाइव आइज देशों पर लगता है कि फाइव आइज देशों ने इसे भड़काया और मुख्यतः अमेरिका के ऊपर आरोप जाता है। अब यहाँ पर अचानक से आप स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख सकते हैं, अमेरिका ने रिकॉर्ड नंबर पर भारतीय स्टूडेंट के लिए वीजा जारी किया है। समझ लीजिए 25 प्रतिशत भारतीय स्टूडेंट के लिए वीजा दिया गया और ये जो रिकॉर्ड है, इस रिकॉर्ड का मतलब समझिए, हजार वीजा दिया गया भारतीय छात्रों को। दुनिया में इस वक्त सबसे ज़्यादा वीजा दिया गया इन्हें ही। दूसरी तरफ क्या हो रहा है, भारतीय स्टूडेंट जो canada के अंदर पढ़ा करते थे उनको अब लग रहा है डर कि वहाँ पर रहना ठीक है कि नहीं है। ऐसे में वो अलग ऑप्शन देख रहे हैं और भारत की तरफ से भी कहीं ना कहीं उन्हें ये सुझाव दिया जा रहा है कि आप canada नहीं यूके, यूएस और ऑस्ट्रेलिया की तरफ रुख कीजिए। भारतीय छात्रों और देसी मूल के लोगों का canada की अर्थव्यवस्था में बहुत बड़ा योगदान है। खालसा वॉक्स नाम की संस्था ने इस चौंकाने वाली रिपोर्ट में दावा किया है कि canada में पढ़ने के लिए पंजाब के स्टूडेंट हर साल अड़सठ हजार करोड़ रुपए खर्च कर रहे हैं। इस आंकड़े को इस आधार पर निकाला गया है कि पंजाबी माता-पिता हर साल औसतन 20 लाख रुपए खर्च करते हैं। स्टूडेंट वीजा प्रोसेसिंग एजेंसियों के मुताबिक तीन लाख चालीस हजार पंजाबी छात्र canada में पढ़ाई कर रहे हैं। canada की इकोनॉमी में भारतीयों का बहुत बड़ा योगदान है। उनकी इकोनॉमी में सालाना तीन लाख करोड़ का योगदान है। और इधर अमेरिका क्या कर रहा है, वीजा ज़्यादा पे ज़्यादा दिए जा रहा है। मतलब जो पैसा canada को मिलेगा वो पैसा अमेरिका को मिलेगा। और इस पूरे मामले में मैं आपको बता दूं कुछ नहीं होने जाने को है। ये मामला थोड़े दिनों बाद ठंडे बस्ते में चला जाएगा। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं अब तो इजराइल ने एक नया बवाल काट दिया है और उस बवाल से पाकिस्तान बुरी तरीके से डर गया है, हिल गया है। अगस्त में लीबिया और इजराइल के विदेश मंत्रियों की एक बैठक होती है और इसमें लीबिया और इजराइल के बीच आगे क्या होने वाला है इसके लिए बातें होती है और कहा जाता है कि दोनों के बीच अब रिश्ते ठीक हो जाएंगे। इटालियन मीडिया में ये खबर लीक हो जाती है और जब लीक हो जाती है तो लीबिया के विदेश मंत्री नांजला मैंगोज से पूछा जाता है कि क्या सचमुच में लीबिया इजराइल के साथ अपने रिश्तों को ठीक करने जा रहा है और इजराइल को मान्यता देने जा रहा है। और विदेश मंत्री नाजला मैंगोस कहते हैं कि हाँ जी, हम ऐसा ही करने जा रहे हैं। इसके बाद पूरे देश में भयंकर बवाल शुरू हो गया। हिंसा इतनी बढ़ गई कि विदेश मंत्री को देश छोड़कर भागना पड़ा। अब इसका पाकिस्तान से क्या संबंध है तो आपको बता दें, इजराइल के विदेश मंत्री एली कोहेन ने एक बयान दिया है और इस बयान में कहा है कि सुनो, छः से सात इस्लामिक देश इजराइल को मान्यता दे सकते हैं, देश के साथ सामान्य संबंध बना सकते हैं। ये बात उन्होंने एक न्यूज़ चैनल में कही। विदेश मंत्री एली कोहेन ने कहा कि अगर यहूदी राज्य सऊदी अरब के साथ हमारा शांति समझौता हो जाता है तो सात और मुस्लिम देश हैं जो इजराइल के साथ शांति स्थापना कर सकते हैं। और बीते सप्ताह इजरायली प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने यूएन जनरल असेंबली में भाषण दिया था और कहा था कि हम सऊदी अरब के साथ शांति समझौता करने वाले मोड में हैं। अब जब पूछा गया अच्छा बताओ कौन कौन से देश हैं, तो कोहेन ने कहा कि ये देश अफ्रीका और एशिया में है, लेकिन नाम नहीं बताया। इजरायली मीडिया कह रही है कि यूएई, बहरीन, मोरक्को, सूडान, इनके बारे में तो हो गया, सऊदी अरब ये भी हो गया। जब ये देश मान्यता दे रहे हैं तो फिर बच कौन गया? यानी छह सात देशों में क्या पाकिस्तान का भी नाम है? अब सोशल मीडिया पर पाकिस्तानी जनता कयास लगा रही है। और पूछा गया पाकिस्तान के कार्यवाहक विदेश मंत्री जलील अब्बास जिलानी से, तो इन्होंने कहा कि देखो, हम तो वही फैसला लेंगे जो पाकिस्तानी जनता के लिए अच्छा होगा और और फिलिस्तीन के लिए अच्छा होगा। खैर, देखना होगा कि आगे क्या होता है। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगली वीडियो में नई खबर के साथ।